साथियों, आज हम समश्ट्री अर्थशास्त्र के एक बहुत महत्वपोन पहलू पर चर्चा करने जा रहे हैं। मैं डॉक्टर सीमा सोरल, एसोसेट प्रॉफेसर एकनॉमिक्स, हैड अफ दे डिपार्टमेंट, कॉर्मेंट आट्स कॉलेज गोटा। राष्ट्रिया आय की गणना में हम जो भी समस्या होती हैं, उन्हें मूल रूप से धार्णा मूलक और सांखी की कठिनाईयों के अंतरगत बांट कर और उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो अगर हम सबसे पहले धार्णा मूलक, कठिनाईया जो राष्ट्रिया की गणना में आती हैं, उसकी चर्चा करें, तो उसमें सबसे पहले आते हैं उपेक्षित बाजार सौदे। अर्चवस्ता में कई लेंदेन की क्रियाएं बाजार के माध्यम से तो संपादित होती हैं, पर ये लेंदेन की क्रियाएं आर्थिक क्रियाओं से संबध न होने के कारण राष्ट्रियाय में शामिल नहीं की जाती। उपेक्षिप, बाजार, सौधिक, तीन प्रकार के होते हैं हस्तांतरन्वुक्तान, पूंजिगत लाब और अवैद क्रियाओं से प्राप्त लाब या आई हस्टान्टरण बुक्तान का अभिप्राए उन मौत्रेग बुक्तानों से हैं जो प्राप्त करताओं की चालू उत्पादक क्रियाओं से अरजित नहीं होते वरन राहत महुचाने या आय वित्रण को प्रमाबित करने अत्वा पूर्व उत्पादित वस्तूओं या आमदनी क हस्तरां त्रण बात्र होते हैं जैसे पेंचन बुक्तान रहत बुक्तान स्कॉलर्शिप पूरसकाराधी यह राश्ट्रियाय में शामिल नहीं किया जाता है दूसरा है पूँजिगत लावाने पूँजिगत संपत्यों के बाजार मूल्यों में होने वाले घटत पड़त से परिसंपत्यों के स्वामियों को लावानी होती रहती है जैसे शाहरी करण के कारण मूल्य व्रत्ती में भूखर्णों को बेचने से भारी लाव होता है तो पूँजिगत परिसंपत्यों में जो उतार चड़ावाते हैं उन लावों का अरजन चालू आर्थिक क्रियाओं के कारण नहीं होता है इसलिए वह राष्ट्रिय आय के लिखों में शामिल नहीं होते हैं तीसरा है अवैद क्रियाओं समाज में कानूनी रूप से अवैद क्रियाओं चलती रहती हैं जैसे चोरी, डकैती, लूपट, जेब, कत्री, तसकरी, आदी इन क्रियाओं से अरजित आय इसको सामाजिक द वस्तुओं और सेवाओं के आकलित मूले राष्ट्रिय आय में जोडने में कठिनाई अर्थ्य वस्ता में प्रतिवर्ष ऐसी वस्तुओं और सेवाएं उत्पादित होती हैं जो चालू आर्थिक क्रियाओं का प्रतिफल होते हुए भी बाजार में खरीदी और बेची नही इनको राष्ट्रिय आय में शामिल करने में बहुत कठिनाई आती हैं तीसरा है अंतिम्व मत्यवर्ति उत्पादों की समस्या मैंने पिछले वीडियो में आपको राष्ट्रिय आय की गढ़ना करने में दोरी गढ़ना की समस्या का विवेचन किया था जिसमें हम अंतिम उत उसके बीच में जो मद्देवर्थी वस्तू का प्रयोग किया गया जैसे रोटी बनाने में आटा गेहूं इनके भी मूले को जोड़ने और रोटी के भी मूले को जोड़ने तो जो हमारा हमारी जो गढ़ना आएगी वो गलत होगी क्योंकि रोटी के मूले में आटे और मूले शामिल है तो मैंने आपको पहले बताया था कि मूले वर्दित भी निकाह में इस संदर्व में प्रयोग करना चाहिए इसके बाद है घिसावट की करना करने में समस्या एक वर्ष में जब हम उत्पादन की प्रक्रिया करते हैं तो पुझिकत मशीनों एवम उपकरनों में गिसावट तूट फूट होती है तो उनके मूले में कमी आ जाती है यदि हम राश्ट्रिय आय की सही सही करना करना चाहते हैं तो घिसावर, टूट, फूट इनकी कमी को राश्ट्रिय आय में से आवश्यक रूप से घटा देना चाहिए नहीं तो राश्ट्रे आयकी जो हम गढ़ना करेंगे वह सही नहीं होगी इसके बाद है विदेशी फर्मों की आयकी गढ़ना अब राश्ट्रे आयकी गढ़ना करने में कई बार यह समस्य आती है कि हम विदेशी फर्मे जो हमारे देश में उत्पादन कर रही है उनकी आयक को हमारे देश की आये में जोड़ें या नहीं जोडें तो GDP और GNP का अनतर इसमें है अगर GNP है तो हम जो विझेशी फ़र्मे या विधेशी नागरिक आये अरजित कर रहे हैं और वर विदेशों में भेज रहे हैं तो हम ये मानेंगे कि वो हमारे देश की राष्ट्रिया में से घटेगी और अगर हम और जो विदेश में हमारे भारतिये उत्पादन कर रहे हैं जो आये बेज रहे हैं उनको हम जोडेंगे और GDP में हम अपने देश की परिसीमा में चाहे वो विदेशी नागरिक उत्पादन कर रहा हो विदेशी फ गढ़ना कर रहे हैं या GDP की गढ़ना हम कर रहे हैं अब हैं सरकार द्वारा जो उपलब्ध प्रशासनिक सुरक्षा सुविधा न्याय आधी के बाजार मूल्ये निर्धारण में बहुत कटना ही आती हैं जैसे प्रशासनिक सुरक्षा सुविधा आधी राश्ट्रियाmee उपलब्ध सेवां के बाजार मूल्यों को जोड़ा जाना ज़रूर है परंतों इनके बाजार मूल्य को ग्याद करने में बहुत कटना ही आती हैं तो इस प्रकार बहुत सावधानी से इनके बाजार मुल्य का आकलन करके और राश्ट्रियाई में जोड़ा जाना चाहिए। इसके बाद है आर्थिक क्रियाओं के परिभाशें। अब राश्ट्रियाई की गढ़ना करने में एक निश्चित समयावधी में वहां के उत्पादन के सादनों की आर्थिक क्रियाओं के द्वारा उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के समगर योग को ही हम राश्ट्रियाई कहते हैं। अति यह जानना बहुत जरूरी है कि राश्ट्रियाई में कौन-कौन से वस्तुओं और सेवाओं को समलित क्या जाएगा। हम नहीं मांत के और उनका राश्ट्रियाई में समाभेश नहीं होता है.. जैसे ग्रहनी द्वारा अपने परिवार के लिए खाना बनाना, एक शिक्षक द्वारा अपने बच्चों को बढ़ाना, एक चिकित्सक द्वारा परोपकार के कारण चिकित्सक सेवय देना तो इस प्रकार अनार्थिक क्रियें जो आर्थिक उद्देशे से नहीं की जाती उनको शामिल नहीं किया जाता तो राष्ट्रियाय की गर्णा करने में ये धर्णा मूलब समस्यां उत्पन होती हैं अब जो दूसरी समस्या राष्ट्रियाय की गर्णा करने में है उसको हमने सांखी की कठिनाईयों का नाम दिया है उसमें सबसे पहली कठिनाई है बारिभाशिक कठिनाई राश्ट्रिय आय से समानेता ये प्रहम होता है कि इसमें देश के भौहलिक सीमाओं के अंतरगत प्राप्त आय ही सम्मिलित होती है जबकि वास्तों में देश के निवासियों द्वारा विदेशी निवेशों पर व्याज, बैंकिंग, निव्याद, आयाद, आदी की कमाई भी राश्ट्रिय आय में जोड़ी जाती है दूसरा है आंकडे संकलन वसांकी की व्यवस्था का अभाव कई राश्ट्र ऐसे होते हैं जिनमें किसी भी प्रकार से जन संक्या, रोजगार, उत्पादन, व्यवसाय, उपोग, आदी के आकडों का संकलन नहीं किया जाता है तो वहाँ पर जो राश्ट्रिय आय की गड़ना होती है वो आंकडों के अभाव में भ्रमात्मक राश्ट्रिय आय हमारे सामने निकल कर आएगी अशिक्षित और अंधिविश्वासी, अविक्षित और पिछडे राश्ट्रों में लोग अशिक्षा के कारण अपने आय उत्पादन वभोग संबननी को हिसाब नहीं रखते और इसके अलाबों बहुत अंधिविश्वासी होते हैं इसकाराण उप्भोग आय ववे संबननी सूचना देना उप्युक थे ही नहीं समस्ते तो ऐसे देश में राश्ट्रिय आय की जो गढ़ना होगी वो सही नहीं होगी और राश्ट्रिय आय की गढ़ना करने में कठिन उत्पन्न खुब नेक्स्ट्रेक गैर मौद्रिक लेंदेन राश्ट्रिय आय की गढ़ना द्रव्य में की जाती हैं परंतु कई वस्तुएं और सेवाएं जो हैं वो मुद्रा के माध्रम से विनिमें नहीं के कारण उनका मौद्रिक मुल्यांकर नहीं होता तो ऐसी अर्थ् में गरना नहीं हो पाती तो इस राश्ट्रेय का जो आखलन है वो सही नहीं होता है थे मापने की रीती वद रश्ट्रिकोन तो राश्ट्रियाय को आपने के लिए कौन सी रीती का प्रयोग किया जाए जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि उत्पादन विदी आयविदी और वियाविदी किस रीती का प्रयोग किया जाए इसका भी निर्धारण हलाकि इन सबसे जो हमारी यराष्ट्रिय का आक्लन आता है वो समान आता है लेगन फिर भी अगर हमारा उत्देश्य जैसे जन्त के कल्ण्यान का अध्यंग करने तो वियाय द्रीष्ट्रिकों अपनाए लिया जाए तो बेहतर हो का ये इमीं उत्पाद शंता का राष्ट का पता लगाना आ बादन विदी का प्रियोग कर लिया जाना चाहिए लिए नेक्स्ट है मूल्य इस्तर में परिवर्थ राष्ट्रिया आए संबंदी आंक्रों की तुलना करने में मूल्य इस्तर में वे परिवर्थनों का भी समयोजन करना पड़ते हैं तो जैसे अगर इंफलेशन है मुद्रा इस वीती है तो हमें राष्ट्रिया बहुत ज्यादा बड़ी हुई दिखेगी जबकि हो सकता है कि राष्ट्रिया बढ़ने के बजाए गड़ गड़ गई हो तो हम दो तरीकों से राष्ट्रिया की करना कर लेते हैं एक तो करेंट प्राइस पर अच्छलित मूल्यों पर र आश्ट्रिया की करना इस्तर मूल्यों पर आश्ट्रिया की करना में हम कोई एक ऐसा ऐसा एयर ऐसा वर्ष आधार वर्ष की रूप में ले लेते हैं जो समाने वर्ष रहो जिसमें कोई उतार चड़ाव युद्ध अकाल बार जैसी असमाने गटने नहीं हुई हो तो हम अग वे जाधा सही परिडाम देगा सरकारी विया और करार ओपन सरकार के प्रशासनिक विया और वयवहार में उता हैं आधेव उनके उत्पादन एवा मुभोग विया के प्रभावों का विश्लेशन बहुत मुश्किल होता है इसे प्रकार करार उपन के डर से उत्पादन और आय को कम बताने के प्रवर्ति पाई जाती है इससे भी राश्ट्रिय आये जो है वो हमें गर्णा करने में कठिना ही होती है और सही आकलन हम नहीं कर पाते हैं अर्थ्विवस्था में गैर मौद्रिक शेत्र की प्रधानता होती है विशेश रूप से अविक्सित और पिश्ट्री अर्थ्विवस्थाओं में बहुत बड़ा भाग नौन मौनिटाइज सेक्टर या गैर मौद्रिक शेत्र होता है जिसमें कितना लेन देन हुआ उसका कोई मौद्रिक मूल्य का आकलन नहीं होता तो राष्ट्री आय की गड़ना में सिवह छूट जाता है और इस प्रकार से राष्ट्री आय की गड़ना का आकलन सही नहीं हो पाता है तो इस परकार राश्ट्रियाय की करना में कई प्रकार की इकटना ही आते हैं लेकिन राश्ट्रियाय की अध्यन का महत्यू निरंतर बढ़ता जा रहा है और प्रोफेसर कीन्स ने राष्ट्रियाय को समश्टी वादी अर्थशास्त्र का आविभाज्य एवं महत्वपोन अंग माना है और इस कारण से राष्ट्रियाय का अध्यन अर्थशास्त्र में बेख़द महत्वपोन है कई बार आप लोगों से विशेश रूप से पूछ लिया जाता है कि जो आविक्सित राश्ट्र है वहाँ पर राश्ट्रियाई की गढ़ना करने में क्या घठनाई आती है राश्ट्रियाई की गढ़ना में काफी आखड़ों की जरुवत होती है जिनका अल्प विक्सित देशों में प्रहय अभाव पाया जाता है इसलिए इनके देश की जो राश्ट्रियाई के अनुमान और आकलन होते हैं वह बहुत अधिक विश्वस्तिय नहीं होते हैं तो इसमें सबसे पहला जो कठिनाई आती है वो है आर्थिक रिया में विश्वस्तिय करण का अभाव पिछले देशों में बहुत से विक्तियों का विफसाय सुनिश्चित नहीं होता और उन्हें अपने आये बढ़ाने के लिए कई तरह के काम करने पड़ते हैं इस कारण से राष्ट्रियाय का हिसाब लगाना बहुत मुश्किल होता है दूसरा है गैर मुद्रिकत शेत्र का पाया जाना पिछले वोई देशों की अर्थिवस्ता में गैर मुद्रिकत शेत्र पाया जाता है उत्बादक उत्बादन का एक भाग स्वैम के उभूग के लिए रख लेते हैं तता अन्य लोगों से वस्तु विनिमे कर लेते हैं जिनका कोई हिसाब किताब मौद्रिक मूल्लियों का नहीं रखा जाता है इस वकार राष्ट्रियाई के सही अनुमान लगाने में कठिनाई हो कठिनाई होती है तीसरा है आए व्यका हिसाब नहीं रखा जाना ज्यादा तर अविक से देशों में अनपड होते हैं लोग प्रशी अर्थ्यवस्ता प्रमुक होती है प्रशक ज्यादा तर अशिक्षित होते हैं हिसाब किताब नहीं रख पाते खेती के उपज मात्रा मूल लिए का अनुमान नहीं लगा पाते तो इस प्रकार से ऐसे राष्ट्रों में बहुत समस्य आती है कि किस प्रकार से राष्ट्रे आए की सही-सही गढ़ना की जाए और एक और बहुत जो महतुपूर्ण बिंदू है जिसके बारे में आपको चर्चा करना जाऊंगी कि अलपविक्सित देशों में उत्पादन शेत्र में बहुत चोटी-चोटी इकाईयों की भरमार होती है जिनकी आए का अनुमान लगाना बिल्कुल भी सुगमनी होता है जैसे अनेक लगू, कुटी, रुद्योग पाये जाते हैं, संगठित शेत्र पाये जाते हैं जो ठीक स हिसाब भी नहीं रखते हैं, तो इस प्रकार से आर्थिक इनका आकलन करना राश्ट्रियाय का बहुत मुश्किल होता है, इसी कारण से अलपविक्सित देशों में राश्ट्रियाय की आंक्रे कम विश्वसनी होते हैं, प्रॉफिसर अशोक रुद्र ने भारत में राश्ट होते हैं, ताकी भार आकले अधिक विश्वसनी हो, अब यह तो चर्चा हुई कि किन-किन कठनाईयों का सामना हमें करना पड़ता है, अब इक सित राश्ट्रों के संदर में मैंने मुख्य बिंदु बताए, जो कि राश्ट्रियाय की करना करने में आते हैं, तो अन्तिम जो वीडियो में जर्चा करने जा रही हूँ, वो यह है कि राश्ट्रियाय की अनुमान में और उपयोग में क्या कै साफधानिया बरत नहीं चाहिए, ताकी राश्ट्रियाय की गणना सही सही हम कर पाएं, तो राश्ट्रियाय की गणना में भिन्निता, एकत्रित आंक्रों में समान आधार का अभव तता परिस्तितियों के विन्नता के कारण राश्ट्रियाय के आधार पर निकाले गए निश्कर्ष कई बार गलत और भ्रमात्मक हो जाते हैं अते तुलना करने में राश्ट्रियाय के विशलेशन से आर्थिक नेने में दो राश्ट्रों की तुलना करने में पुन सतर्ता बरतना आविशक है तो सबसे पहला बिंदू जो हमें ध्यान रखना चाहिए राश्ट्रिया की गर्णा करने में वह है गैर मुध्रिकत वह है मौध्रिक आए और वास्तिक आए में अंतर करना देश में मूले स्तर में परिवर्तन होते रहते हैं, मौद्रिक आये में घटत बटत होती हैं और उसका वास्ट्रिक आये पर भी प्रभाव पढ़ते हैं कुल आए के स्थान पर प्रतिव्यक्ति आए किसी भी देश की राष्ट्रिय आए कि तुलना करना ज्यादा ब्रहमात्मक है क्योंकि एक देश की जनसंक्या कम हो सकती है तो एक बड़ा हो सकता है कोई राष्ट छोटा हो सकता है कोई राष्ट छोटा है और उसकी राष्ट्रि कम है और जो छोटा आहे कि राष्टी आहे लेकिन वा बहतर हो तो हमें प्रति वेक्ति आये का फ़ॉर्मुला होता है कि कुल आय में से जन्संक्या का भाग दें। एक वेक्ति कि और सक आय उस राष्ट में कितनी हैं यह में ग्यान प्राप्त हो जाता है और प्रतिवेक्ति आय के आधार पर दो राष्टों के अगर हम विकास का अधियन करें तुलना करें यो कौन सा राश्ट बहतर है तो वह हमारा ज्यादा बहतर तुलना हम कर पाएंगे राश्ट्रिय आय की तुलना में प्रतिवक्ति आय को आधार बनाया जाना चाहिए तीसरा है आय के वित्रण की विवस्ता राश्ट्रिय आय की कुल मात्रा ये प्रतिवक्ति आय की अधिकता ही अधिकतम कल्यान का दियो तक नहीं है एक देश की कुल राश्ट्रिय आय अधिको और प्रतिवक्ति आय भी अधिको परन्तु धन का अत्यदिक असमान वित्रण हो तो यह नहीं कहा जा सकता कि वो देश का जीवनस्तर रूचा है, केवल कुछी वर्गों द्वारा राश्ट्रियाय पर आधिपत्य प्राप्त कर लेना, सामाजिक और आर्थिक द्रिश्टी के साथ साथ राजनितिक द्रिश्टी से भी यह खतरनाक और अनुप्युकत है, आश्ट्रियाय की गड़ना और उसके निश्कर सही और वास्त्विक ताके निकट होगे, धन्यवाद